हैं, अटॉमिक पावर हैं हम, हमारे पास क्या नहीं है? मुझे ये इस चीज़ का जवाब दें आप। भाई कंपैरिजन,
एटॉमिक सर एटम से रोटी खा सकते हैं, एटम बम से।
ओ भाई रोटी,
सर अगर आज India की बात कर रहे हैं आप तो दुनिया की पांचवी बड़ी मईशत है सर, पांचवी बड़ी मईशत ही बन जाती है।
जय हिंद दोस्तों, Modi Days में आपका स्वागत है। दोस्तों आज Pak media बात कर रहा है कैसे भारत के स्पेस एजेंसी isro ने एक ही बार सैटेलाइट लॉन्च करके 100 मिलियन डॉलर्स कमाए हैं और ये 10% है वो अमाउंट जिसके लिए Pakistan आईएमएफ के धक्के खा रहा है। तो Pakistan हैरान हो गए कि भारत के एक स्पेस एजेंसी ने इतनी रकम कमाई है, जबकि Pakistan का स्पेस एजेंसी जो है suparco, उसने आज तक Pakistan को कोई भी पैसे कमा के नहीं दिए, क्योंकि suparco आज तक कोई भी मिसाइल लॉन्च नहीं कर पाया। सैटेलाइट लॉन्च करना तो बहुत ही दूर की बात है, और वो भी दूसरे देशों के लिए। तो Pak media यहाँ पे भारतीय स्पेस एजेंसी isro की तारीफ कर रहा है। दोस्तों ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए और इंतज़ार न करके वीडियो देखते हैं।
चले India की बात कर लेते हैं, तो हम India से कितने साल पीछे हैं? किसी बात का आइडिया लगाएंगे?
मैं ये आप India से मैं पीछे है ही नहीं Pakistan. अब आप लोगों ने मेरी बात सुने, India कितनी बड़ी पॉपुलेशन है, उसके बाद उसकी इकानमी क्या है। हम वर्ल्ड पावर हैं, क्रिकेट में देखें, हॉकी में देखें, स्क्वाश में देखें, लैब्स हमारी चल नहीं रही, उसके अलावा हम वर्ल्ड चैम्पियन होते हैं, अटॉमिक पावर हैं हम, हमारे पास क्या नहीं है? मुझे ये इस चीज़ का जवाब दें आप। भाई कंपैरिजन,
एटॉमिक सर एटम से रोटी खा सकते हैं, एटम बम से।
ओ भाई रोटी,
सर अगर आज India की बात कर रहे हैं आप तो दुनिया की पांचवी बड़ी मईशत है सर, पांचवी बड़ी मईशत ही बन जाती है। दुनिया में कितने टोटल मुल्क हैं?
आई थिंक 250 के करीब हैं लोग,
204-5 हैं। 204-5 मुल्कों के अंदर जी जी 204-5 हैं, जिसके जिस मुल्कों के अंदर पांचवी बड़ी मईशत बनना खुद में ही बहुत बड़ी बात है या नहीं?
उसमें स्टेट्स भी हैं ना, स्टेट्स भी हैं। नहीं, पांचवी बड़ी मईशत कैसे बना India? आप फ़र्ज़ करें, आप कहते यार किसी का ऊंचा मकान देख के अपना ना घर नहीं गिरा देना चाहिए।
India तो आप अगर India से कंपेयर करते हो Pakistan को, तो India तो बहुत ही नेक्स्ट लेवल है। अब अ, हमारा Pakistan तो बहुत पीछे चला गया, और पीछे चला गया मजीद।
प्रैक्टिकली बात करें फिर दूसरी दुनिया के लोग ये कहते हैं, India के लोग हों, बांग्लादेश के लोग हों, वर्ल्ड ये कहता है कि भाई जज्बा ईमानी भी मुसलमानों के पास, दुनिया की टॉप आईएसआई भी मुसलमानों के पास, दुनिया की टॉप आर्मी भी मुसलमानों के पास, टैलेंट भी मुसलमानों पाकिस्तानियों के पास, फिर पाकिस्तानी भी क्यों मांग रहे हैं?
वर्ल्ड हाँ। ऐसे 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 फिर
उसका क्या जवाब मैं दूं, आप क्या जवाब देंगे?
ये इसकी वजह यही है कि ये सब कुछ होने के बावजूद ना ये पीछे क्यों रह गए हैं?
यही चीज है ना, एक साइड पे अभी आपने कहा हमारे पास जज्बा है, तो दूसरी साइड पे हम पीछे रह गए।
ब्रदर इट्स करप्शन, To give the right to the rightful.
ठीक है।
जो नीचे वाले तबके के लोग हैं वो आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन उन्हें कुचल दिया जाता है। ऐसे।
कहते हैं आने वाले टाइम में यूथ इस इन चीज़ों की तरफ आएगी, यूथ को ये पता चलेगा, अवेयरनेस आएगी कि यार ये इश्यूज जो चल रहे हैं।
नहीं, जो इश्यूज चल रहे हैं यूथ को ऑटोमेटिकली खुद ब खुद ही अवेयरनेस आ रही है। हमारी सोशल मीडिया इंडस्ट्रीज़ को चाहिए कि इन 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 टॉपिक्स के ऊपर सेमिनार्स किए जाएं, लोगों को अवेयरनेस दी जाए कि हमने इस रास्ते नहीं इस रास्ते जाना है।
बिल्कुल। हाँ, हमने
हमारी जो सोशल मीडिया इंडस्ट्री है वो सिर्फ एक पॉलिटिक्स पर रह गई है, मीम्स पर रह गई है, इसके अलावा उनको कोई काम नहीं आता और कोई कुछ दिखाते नहीं है, बस इसी पे लगे हुए हैं।
मीम्स ठीक है। यही चीज़।
यकीनन एक बहुत बड़ी सक्सेस स्टोरी है और मेरे ख्याल में किसी एशियन कंट्रीज में से जब ये चीज़ होती है तो बेशक एज ए पाकिस्तानी मुझे मतलब अच्छा लगता है कि यार मेरा एशियन मुल्क है, मेरा नेबरिंग कंट्रीज है, कहीं ना कहीं आज ना सही दस साल बाद बीस साल बाद हो सकता है कि हम इस टेक्नोलॉजी से और इन चीजों से फायदा उठा सके।
बिल्कुल।
आज हो सकता है ना हमें ये चीजें वो लगे। एक तो ये टेस्ट के हवाले से मैंने क्योंकि मैं पढ़ रहा था कि पता नहीं एक टेस्ट से पता नहीं कितने सौ मिलियन डॉलर का जो है वो अर्निंग हो रही है, तो इसके ऊपर थोड़ा सा फिर वो मिसाइल वाले इशू पे जाता।
हाँ हाँ, मैं बताता हूँ। हाँ फखर भाई, ये isro का हेवीएस्ट लॉन्च व्हीकल है अब तक का। इसमें 36 बड़े सैटेलाइट लॉन्च किए गए और 104 का रिकॉर्ड भी, पर वो छोटे सैटेलाइट थे, बड़े सैटेलाइट सबसे हेवीएस्ट व्हीकल है।
जबरदस्त, ओके,
और जहां तक मैंने इसके बारे में पढ़ा है, I am not very right, या हजार करोड़ या दस हजार करोड़ की कमाई हुई इसमें, आई थिंक हजार crore if I am right.
या जबरदस्त,
ये launch has given isro a revenue of हजार करोड़ या प्रॉफिट ऑफ हजार crore.
Good,
This what this launch is about. और ये ये मल्टी बिलियन डॉलर मार्केट है, जिसे मैंने आपके लास्ट शो में एक बार कहा था।
बिल्कुल ला आपने बिल्कुल बता
हाँ, तो हम इसमें अब एंटर कर चुके हैं। पहले ये space was dominated by Ariane Space जो फ्रांस है, और अब हम यहाँ से उनसे सस्ते कॉस्ट में लॉन्च कर लेते हैं, उनसे ज्यादा लॉन्च कर लेते हैं।
हम्म, जबरदस्त
और जो हमारा पीएसएलवी है, पीएसएलवी को तो हम सत्तर घंटों में तैयार कर देते हैं लॉन्च के लिए, पर वो इतने सेट सारे सैटेलाइट नहीं ले पाता।
जबरदस्त, ओके,
तो छत्तीस सैटेलाइटों को एक साथ लॉन्च करना और कॉस्ट पे लॉन्च करना, ये एक बहुत बड़ा मार्केट है और हम इसमें आ रहे हैं। और हाईएस्ट जो लॉन्च व्हीकल था वो हमने लगाया, and I think it has given us a profit of हजार crore, if I am not wrong, profit of हजार करोड़ पर।
जबरदस्त जबरदस्त, गुड, वेरी नो डाउट, क्योंकि मैं आजकल ये सैटेलाइट इंटरनेट और इसके हवाले से पढ़ रहा हूँ, सुना है कि वन वेब और स्टार लिंक आपस में है, लेकिन कल मित्तल साहब का मैं पढ़ रहा था कि शायद india भी इस तरह की कोई चीज शुरू करने वाला है, इस तरह का इंटरनेट अपना उन्होंने, जिस तरह वन वेब और स्टार लिंक है तो इसके मुकाबले का, और वो कह रहे हैं कि वो बिल्कुल सस्ता होगा, वो सारे इंडियंस अफोर्ड कर सकते होंगे, क्योंकि ढाई डॉलर वो बता रहे थे कि पर मंथ एक का एक्सपेंडिचर आता है, नॉर्मल एवरेज अगर एक्सपेंडिचर अगर हम मोबाइल इंटरनेट की बात करें एक सिंगल इंडियन की, तो ढाई से तीन डॉलर का आता है।
तो ये इसकी जो जियो का
तो वो ये बता रहे थे कि मैं उनका एक गार्डियन पे कहीं उनका एक स्टोरी उनकी पढ़ रहा था, तो उन्होंने ये बोला है कि हम इस तरह का इंटरनेट और ये इस तरह की चीज लॉन्च करेंगे कि लोगों की अफोर्डनेस में हो।
लोगों के जेब पे भारी ना पड़े, तो यकीनन एक बहुत बड़ी चीज़ है।
चलिए दोस्तों इस वीडियो पे बात करते हैं। तो पहले बंदे ने जो कहा कि भारत सुपर पावर नहीं है या सुपर पावर नहीं बनने वाला, बल्कि Pakistan सुपर पावर है, तो पाकिस्तानी ऐसे सपने की दुनिया में रहते हैं, तभी Pakistan की ये हालत है। Pakistan सोचता है कि हम तो पहले ही सुपर पावर है, तो अब और मेहनत करके क्या फ़ायदा। और Pakistan के खिलाफ दुनिया साजिश करती है क्योंकि Pakistan सुपर पावर है और इसीलिए Pakistan की ये हालत है, इसमें हमारी कोई गलती नहीं है। तो इसीलिए Pakistan की कोई तरक्की नहीं होती और Pakistan की जो हालत है उससे भी ख़राब हालत में Pakistan जा रहा है। और Pak media ने जो कहा कि हमारे अंदर जज्बा बहुत है, तो जज्बे से कुछ नहीं होता। एक स्पेस एजेंसी चलाने के लिए एजुकेशन की भी ज़रूरत होती है और Pakistan में कैसे कैसे साइंटिस्ट निकलते हैं ये आप सबको पता होगा। तो वैसे साइंटिस्ट कोई भी मिसाइल लॉन्च नहीं कर सकते और Pakistan ने तो आज तक अपना कोई सैटेलाइट लॉन्च नहीं किया। दूसरे देशों के सैटेलाइट लॉन्च करना तो बहुत ही दूर की बात है और उसके वजह से पैसे कमाना भी Pakistan के लिए बहुत ही दूर की बात है। Pakistan ने एक रिसर्च बेस बनाने की बात की थी, पर Pakistan को वो भी छोड़ना पड़ा क्योंकि Pakistan के पास पैसे नहीं थे। ये तो Pakistan के स्पेस एजेंसी की हालत है। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि isro ने ये चीज़ पहली बार नहीं की। isro ऐसे सैटेलाइट बहुत देशों के लिए बहुत बार लॉन्च करता है एक साल में, तो ये उनमें से ही एक था। ये isro के लिए कोई बड़ी बात नहीं है, isro ये चीज़ बहुत बार करता है एक साल में। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.